मेरे प्यारे देशवासियों, मन की बात अब भारत के सिमाउं तक सिमित नहीं रही है, दुनिया के अलगलग कौने में भी मन की बात की चर्चा होती है, और विदेशों में रहने वाले हमारे भारतिय समुदाए के लोग हैं, वे भी मुझे बहुत सी नहीं-नहीं जानकारिया देते रहते हैं और मुझे भी कभी कभी मन की बात में विदेशों में जो अनोखी कारकम चलते हैं उसकी बाते आपके साथ सेर करना अच्छा लगता है आज भी मैं आपका कुछ ऐसे लोगों से परिचे कराऊंगा लेकिन उससे पहले मैं आपको एक आडियो सुनाना चाहता थोड़ा गोर से सुनिएगा सर्वेप्या बहा बहा सुपकामनाय असते सर्दार वल्लब्भाय पटेल महा दयश्य लोह पूरुष्य इती उच्यते त्रयो दशा विमसती सहस्त्र तमे वर्षे लोह संग्रहश्य अभ्यानम प्रारब्धम चतुर त्रिम्षत अधिक सत्तम टन परिमितम लोहश्य गलनम कृत्तम जार खंडश्य एक कह कृश्य कह मृत्गरश्य दानम कृत्तवान भवन्तु शोण्वन्तु रेडियो उनिटी नवती अफेम एक भारत स्रिष्ट भारत साथियों बाषा तो आप समझ गए होंगे ये रेडियो पर संस्कृत में बात की जा रही है और जो बात कर रही है वो है आर जे गंगा आर जे गंगा गुजरात के रेडियो जोकिस के ग्रूप की एक सदस्य है उनके और भी साथी है जैसे आर जे निलम, आर जे गुरू और आर जे हेतल ये सभी लोग मिलकर गुजरात में किवडिया में इस समय संस्कृत भाषा का मान बढ़ाने में जुटे हुए है और आपको मालूम है ने ये किवडिया वही है जहां दुनिया का सबसे उंचा स्टेच्यू हमारे देश का गौरौप, स्टेच्यू अफ यूनिटी जहां पर है उस किवडिया के में बात कर रहा हूँ और ये सब ऐसे रेडियो जोकी हैं जो एक साथ कई भूविकाई निभाते हैं एक गाइड के रूप में भी अपनी सेवा देते हैं और साथ साथ कॉम्यूनिटी रेडियो इनिशिटिव रेडियो यूनिटी 90 एफेम उसका संचालन भी करते हैं ये आर्जेस अपने पर की बारे में कहा गया हैं अमूरतं संस्कृतं मित्र सरसं सरलम वचश एक्ता मुलकम राष्टे ज्ञान विज्ञान विज्ञान पोशय कम अर्वा सवाया से विज्ञान व से ये ज्ञान, विज्ञान और राष्ट की एक्ता का भी ओशन करती हैं, उसे मजबूत करती हैं, संस्कृत साहिते में मानवताव और ज्ञान का ऐसा ही दिव्य दर्शन है, जो किसी को भी आकर्सित कर सकता है, हाली में मुझे कई ऐसे लोगों के बारे में जानने को मिला, जो विदेशों में संस्कृत पढ़ाने का प्रेरक कार्य कर रहे हैं, ऐसे एक व्यक्ति हैं, सिमान, रटगर, कॉर्टेन, होर्ष्ट, जो आयरलेंड में संस्कृत के जाने माने विद्वान और शिक्षक हैं, और वहां के बच्चों को संस्कृत पढ़ाते हैं, इधर हमारे यह प्रपंड विद्या और डॉक्टर कुसुमा रक्षामनी, यह दोनों थाइलेंड में संस्कृत भाषा के प्रचार प्रसार में बहुत महत्मप्रून भूमी का निभा रहे हैं, उन्होंने थाई और संस्कृत भाषा में तुलनात्मक साहिते की रचना भी की हैं, ऐसे ही एक प्रफिसर है सिमान बोरिस जाकरी, रशिया में मोस्को स्टेट उनिवर्सिटी में यह संस्कृत पढ़ाते हैं, उन्होंने कई शोध पत्र और पुस्तके प्रकासित की हैं, उन्होंने कई पुस्तकों का संस्कृत से रुशी भाषा में अनुवाद भी किया हैं, इसी तरह स सिर्डिनी संस्कृत स्कूल आउस्ट्रेलिया के उन प्रमुख समस्तानों में से एक हैं, जहां विद्यारतियों को संस्कृत भाषा पढ़ाई जाती हैं, यह स्कूल बच्चों के लिए संस्कृत ग्रामर कैम, संस्कृत नाटक और संस्कृत दिवस जैसे कारकमों का भी आय हैं, हमारी विरासत को संजोना, उसको समालना, नई पीड़ी को देना, यह हम सब का कर्तब्य हैं, और भावी पीड़ीों का उस पर हक भी है, अब समय हैं, इन कामों के लिए भी सब का प्रयास ज्यादा बढ़े, साथियों अगर आप इस तरह के प्रयास में जूटे, ऐसे क किसी भी वेक्ति को जानते हैं, ऐसी किसी जानकरी आपके पास है, तो कृपया, हैस्टेग, सेलिब्रेटिंग संस्कृत के साथ, सोशल मीडिया पर उनसे संबधित जानकरी जरूर साजा करें.